नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। UP PCS और RO ARO के प्रैक्टिस सेट नंबर 48 को देखते हैं आज। अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। महत्वपूर्ण जीएस के क्वेश्चंस रखें, काफ़ी यूजफुल होगा आपके आपके एग्जाम के लिए। तो देखो, साथ ही साथ जवाब भी देते रहना। पहला क्वेश्चन देखते हैं इसमें। इसमें आपको मिलान करना है सूची फर्स्ट का सेकंड से। देखो, एक साइड में संविधान के भाग लिखे हुए हैं और एक साइड में उससे संबंधित जो विषय वस्तु यानी जो प्रावधान दिए हुए हैं उन भागों में वो लिखे हुए हैं। तो मिलान करने की कोशिश करें। देखो, पहला है इसमें भाग चौदह। देखो, भाग चौदह में जो प्रावधान दिया हुआ है वो न्यायाधिकरण के बारे में, यानी इससे न्यायाधिकरण से संबंधित प्रावधान दिए हुए हैं, यानी इसी के अंतर्गत जो संघ लोक सेवा आयोग है उसकी संरचना, शक्ति और उसके कार्यों का प्रावधान दिया हुआ है भाग चौदह में। ठीक है, आर्टिकल 308 से लेकर के 323 तक संघ और राज्यों के अधीन जो सेवाएँ हैं वो भाग चौदह में दी हुई हैं। ठीक है, तो ए का हो जाएगा इसमें तीन भाग दिया हुआ है। अब इसमें बी में दिया हुआ है भाग सत्रह। ठीक है, तो देखो भाग सत्रह में राजभाषाओं के बारे में है। भाग सत्रह में आर्टिकल 343 से तीन सौ इक्यावन तक प्रावधान है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा राजभाषा दो हो जाएगा बी का। सी में देखो, इसमें दिया हुआ है भाग तेरह। भाग तेरह, तो देखो भाग तेरह में दिया हुआ है आर्टिकल 301 से लेकर के 307 तक जो भारत का राज्य क्षेत्र है उसके भीतर जो व्यापार, वाणिज्य और जो समागम है उससे संबंधित है। ठीक है, भारत के जो इसमें ए में दिया हुआ है भारत के क्षेत्र के भीतर व्यापार, वाणिज्य और इंटरफोर इंटरकोर्स, ठीक है, तो इसका एक एक हो जाएगा। डी दिया हुआ है इसमें भाग पंद्रह, तो देखो भाग पंद्रह में चुनावों के बारे में दिया हुआ है, यानी निर्वाचन से संबंधित है भाग पंद्रह, तो इसमें आर्टिकल 324 से तीन सौ उनतीस तक याद कर लेना। तो देखो इसका सही जवाब हो जाएगा चार। तो इसका ऑप्शन देख लो, तीन दो एक चार, तीन दो एक चार, तो ऑप्शन डी इसका सही जवाब है। नहीं सही, सॉरी सॉरी चार नहीं होगा इसका, तीन दो एक चार, ऑप्शन बी सही जवाब हो जाएगा इसका। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड, इसमें देखना है आपको कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है वो देखना है। देखो पहला है इसमें अनुच्छेद तिरासी लोकसभा अध्यक्ष का निर्वाचन, यानी अनुच्छेद तिरासी में क्या लोकसभा अध्यक्ष के निर्वाचन के बारे में दिया हुआ है। तो देखो ये पहला ही गलत है इसमें, यानी इसमें जो पहला है आर्टिकल तिरासी, इसमें लोकसभा अध्यक्ष का निर्वाचन नहीं दिया हुआ है। इसमें जो संसद के सदनों की जो अवधि है उसका वर्णन किया हुआ है तिरासी में, संसद के सदनों की अवधि के बारे में वर्णन करता है आर्टिकल तिरासी। और याद रखना आर्टिकल तिरासी का एक कहता है कि राज्यसभा एक स्थायी सदन है, या फिर ये समझ सकते हो कि यह कभी विघटित नहीं हो सकता है और यह निरंतर कार्य करता रहता है। देखो राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं उनका कार्यकाल होता है पाँच छः वर्ष का होता है, उनका कार्यकाल कितना होता है, छः वर्ष का होता है। ठीक है, याद रखना। देखो अमेरिकी सीनेट है, अमेरिका में भी दो सदन है, अमेरिकी जो सीनेट है उसके समान होता है और छः वर्ष होता है इसका भी कार्यकाल राज्यसभा का। ठीक है, उच्च सदन होता है ये। ठीक है, लोकसभा निम्न सदन होती है और राज्यसभा उच्च सदन। ठीक है, देखो आर्टिकल चौरासी याद रखना, आर्टिकल चौरासी ये संसद की सदस्यता के लिए प्रावधान है इसमें, तो ये दूसरा सही है इसमें। तीसरा इसमें ऑप्शन सी है, अनुच्छेद पचासी संसद के सत्र, सत्रावसान और विघटन के बारे में दिया हुआ है इसके, इसमें। अनुच्छेद छियासी इसमें राष्ट्रपति का सदनों को अभिभाषण और संदेश भेजने का अधिकार ये छियासी में दिया हुआ है, लेकिन ये जो पहला दिया हुआ है ये गलत है इसमें। आर्टिकल तिरासी में दिया हुआ है संसद के सदनों की अवधि के बारे में, ठीक है, याद रखना। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड, भारतीय संसद के संदर्भ में दिए गए कथनों पर विचार करें। पहला इसमें यह भारत का सर्वोच्च विधायी निकाय है। तो देखो पहला तो हंड्रेड परसेंट सही है, भारतीय जो संसद है भारत का एक सर्वोच्च विधायी निकाय है और ये भारत के संविधान का जो भाग पाँच है उसमें अनुच्छेद उन्यासी से 122 तक संसद के गठन, इसकी संरचना, इसकी अवधि और इसमें जो होते हैं अधिकारी या फिर इसमें जो कुछ प्रक्रियाएँ होती हैं, विशेषाधिकार या जो कुछ शक्तियाँ होती हैं, उन सभी का प्रावधान दिया हुआ है इसमें आर्टिकल उन्यासी से लेकर के 122 में और संविधान के भाग पाँच में, ठीक है। तो देखो ये पहला तो हंड्रेड परसेंट सही है। दूसरा है इसमें भारतीय संविधान के निर्माताओं ने संसद के लिए अमेरिकी पैटर्न को अपनाया है, क्या ये सही है बताइए। देखो भारतीय संविधान के निर्माताओं द्वारा जो संसद है उसमें ब्रिटिश जो पैटर्न है उसको अपनाया गया है, ना कि अमेरिकी संविधान को, ठीक है। अमेरिकी पैटर्न को नहीं अपनाया है इसमें, इस वजह से ये दूसरा गलत है, हंड्रेड परसेंट गलत है इसमें दूसरा, ठीक है। देखो भारतीय संसद लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति तीनों से मिलकर के बनती है। भारतीय संसद जो बनती है लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति तीनों से संयुक्त रूप से, याद रखना। तो देखो इसका सही जवाब हो जाएगा केवल एक सही है इसमें और इसमें दूसरा गलत है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार, प्रधानमंत्री जनधन योजना निम्नलिखित में से किसके लिए प्रारंभ की गई थी? महत्वपूर्ण योजना है, इसके बारे में बता दो। ऑप्शन देख लो किसके लिए शुरुआत की गई थी प्रधानमंत्री जनधन योजना की। देखो काफ़ी फेमस योजना है ये, वित्तीय समावेशन की महत्वपूर्ण योजना है। तो देखो मेरे मुंह से निकल गया, तो इसका ऑप्शन डी सही जवाब हो जाएगा। यानी देश में वित्तीय समावेशन, फाइनेंशियल इंक्लूजन को प्रोत्साहित करना इसका महत्वपूर्ण उद्देश्य है। तो देखो इसके बारे में बता दूं मैं और आपको, वित्तीय समावेशन की जो योजना है प्रधानमंत्री जनधन योजना, इसकी शुरुआत हुई थी 28 अगस्त 2014 को। और देखो इस योजना का जो मुख्य लक्ष्य है वो वंचित जो वर्ग हैं उन, उनके लिए बैंक खाता, ऋण, बीमा, पेंशन की पहुंच सुनिश्चित करना। इसके अलावा जो वित्तीय समावेशन है वो इसका महत्वपूर्ण लक्ष्य है। देखो इसके तहत क्या प्रावधान किया गया कि 10 वर्ष से अधिक का कोई भी व्यक्ति हो इस योजना के तहत शून्य बैलेंस से एक बैंक खाता खोल सकता है।
और देखो इस योजना के अंतर्गत एक लाख का दुर्घटना बीमा भी है और तीस हज़ार का जीवन बीमा, इसका भी प्रावधान इसमें किया हुआ है। देखो तेरह जनवरी 2018 तक इस योजना में तकरीबन तीस पॉइंट सतानवे करोड़ खाते खोले जा चुके थे तेरह जनवरी 2018 तक। और इसमें आगे फिर ये भी समझ लो कि तेरह तिहत्तर हज़ार कुछ तकरीबन सत्तर से पचहत्तर हज़ार के करीब करोड़ इसमें रुपए भी डाले जा चुके थे उन खातों में। और देखो इस समावेशन योजना के बारे में बात करें, ये वित्तीय समावेशन की दुनिया की सबसे बड़ी योजना है। और देखो इस योजना को जब शुरू किया गया था तो इसने पहले ही दिन रिकॉर्ड बना दिया था। जिस दिन यह शुरुआत हुई थी पहले ही दिन तकरीबन डेढ़ करोड़ खाते खोले गए थे। ठीक है, याद रखना इसके बारे में। अब देखो क्वेश्चन नंबर पाँच, अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता विद्रोह में भाग लेने वाली प्रसिद्ध महिला स्वतंत्रता सेनानी निम्न में से कौन है? कस्तूरबा गांधी, भीकाजी कामा, सरोजनी नायडू, बेगम हजरत महल। बताइए, अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में भाग लेने वाली प्रथम महिला स्वतंत्रता सेनानी। तो देखो इसका सही जवाब हो जाएगा बेगम हजरत महल। इसका सही जवाब क्या है? ऑप्शन डी हो जाएगा इसका। बेगम हजरत महल जो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में भाग लेने वाली प्रथम स्वतंत्रता सेनानी हैं। देखो ये बेगम हजरत महल, ये जो अवध के नवाब हुए थे वाजिद अली शाह, उनकी पत्नी थी। वाजिद अली शाह को बंगाल निर्वासित कर दिया गया था कुशासन, सुशासन, कुशासन के आरोप लगा करके, तो उनकी ये पत्नी थी। फिर इन्होंने अपने पुत्र जो था नाबालिग था, उसको ही ब्रजिस कादिर नाम था, उसको ही इन्होंने अवध का नवाब बना दिया था और वहाँ का नेतृत्व खुद संभाला था इन्होंने। ठीक है, तो काफ़ी फेमस हुई हैं ये बेगम हजरत महल। क्वेश्चन नंबर छः देखो, बुंदेलखंड के अधिकतर भाग में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? लाल मिट्टी, काली मिट्टी, लेटराइट मिट्टी या पीली मिट्टी? बताइए। देखो बुंदेलखंड के अधिकतर भाग में पाई जाती है लाल मिट्टी, तो इसका ऑप्शन ए सही है। देखो बुंदेलखंड क्षेत्र जो उत्तर प्रदेश के दक्षिण में मध्य प्रदेश का जो क्षेत्र है उस साइड में पड़ता है। ठीक है, ये जो क्षेत्र है मध्य के मैदानी क्षेत्र के ठीक दक्षिण में स्थित है और यह ये जो क्षेत्र है प्राचीन जो नीस चट्टान है उससे बना हुआ है और इस क्षेत्र में भूमि जो है उर्वर अधिक उर्वर नहीं है, यानी अनुर्वर मिट्टी है, यहाँ कम उपजाऊ मिट्टी है, ऊसर मिट्टी कह सकते हो। यहाँ की मिट्टी कृषि कार्य के लिए उपयुक्त नहीं है, यानी उबड़ खाबड़ मिट्टी है, पथरीली मिट्टी है, बहुत ही कम उपजाऊ मिट्टी है, समझ सकते हो, या उपजाऊ है ही नहीं, ये समझ लो। अब ये देखो क्वेश्चन नंबर सात, उत्तर प्रदेश में स्थित अयोध्या नगर किस नदी के किनारे बसा है? गंगा, गोमती, सीन और सरयू।
देखो उत्तर प्रदेश बसा हुआ है सरयू नदी के किनारे। कौन सी? सरयू, तो ऑप्शन डी हो जाएगा। देखो सरयू नदी, सरयू नदी के बारे में समझो, जो घाघरा नदी है उसी को अयोध्या में कहा जाता है सरयू नदी। देखो अयोध्या सरयू नदी के दाईं तट पर स्थित है, यह भी पूछा जा सकता है कौन से तट पर है, तो दाईं तट पर स्थित है, ठीक है। और देखो घाघरा नदी का उद्गम होता है तिब्बत पठार से, तिब्बत पठार पर स्थित है एक माप, अ, चाचुंगो हिमनद, ठीक है, माप चाचुंगो हिमनद है, उससे निकलती है ये शारदा नदी जो है, वो सॉरी घाघरा नदी जो है। क्वेश्चन नंबर आठ, रानीपुर वन्यजीव अभ्यारण्य की स्थापना कब की गई थी? 1970, 77, 1965 या 1945? देखो ये रानीपुर जो वन्यजीव अभ्यारण्य है ये बांद्रा, बांदा और चित्रकूट जो जिले हैं उत्तर प्रदेश के, उन क्षेत्रों में फैला हुआ है। और इस अभ्यारण्य का जो क्षेत्रफल है तकरीबन 230 वर्ग किलोमीटर के आसपास है। तो इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ सतहत्तर में। ऑप्शन बी इसका सही जवाब है, उन्नीस सौ सतहत्तर में इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नौ, किस भारतीय खिलाड़ी ने डेविस कप में सर्वाधिक जीत दर्ज की है? महेश भूपति, लिएंडर पेस, सुमित नागल या रोहन बोपन्ना? बताइए। देखो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी लिएंडर पेस ने। ये भारतीय टेनिस खिलाड़ी हैं और डेविस कप में सर्वाधिक जीत दर्ज की है। देखो लिएंडर पेस ने आठ पुरुष युगल और दस मिश्रित युगल ग्रैंड स्लैम खिताब जीते हैं। देखो डेविस कप पुरुष टेनिस में प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता है, याद रखना, और इसका आयोजन होता है अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ है आईटीएफ, इसके द्वारा, ठीक है। आई आईटीएफ का मुख्यालय कहाँ पर है पूछा जा सकता है, इसका मुख्यालय लंदन में है, ठीक है, याद रखना। निम्नलिखित में से कौन किसी गिनी बिसाऊ की मुद्रा है? गिनी बिसाऊ की मुद्रा दीनार, पश्चिमी अफ्रीकी C A C F A franc, दिरहम या पाउंड? तो देखो गिनी बिसाऊ की मुद्रा जो है ये पश्चिमी अफ्रीकी सी एफ ए फ्रैंक है, तो ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। गिनी बिसाऊ एक पश्चिमी अफ्रीकी देश है, अफ्रीका महाद्वीप में पड़ता है, जो पूर्वी अटलांटिक जो महासागर है उससे लगा हुआ है। गिनी बिसाऊ की राजधानी बिसाऊ है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह, भारत में रेडियो प्रसारण का प्रारंभ किस वर्ष हुआ था? 1927, 1930, 1936 या उन्नीस सौ सत्तावन? बताइए।
देखो, भारत में रेडियो प्रसारण जो शुरू हुआ था मुंबई और कोलकाता से हुआ था 1927 में हुआ था। दो निजी ट्रांस, दो निजी इसमें ट्रांसमीटर लगाए गए थे और 1927 में शुरू हुआ था मुंबई से और कोलकाता से। ठीक है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। देखो 1930 में फिर इसका राष्ट्रीयकरण हुआ, इसका नाम फिर भारतीय प्रसार प्रसारण सेवा हुआ। फिर 8 जून 1936 को इसका नाम फिर बदला गया और ऑल इंडिया रेडियो कर दिया गया। 1927 में इसको फिर बदल करके आकाशवाणी नाम से जाना जाने लगा। ठीक है, 1927 से रेडियो का प्रसारण शुरू हुआ, 1930 में इसका राष्ट्रीयकरण हुआ और इसका नाम भारतीय प्रसारण सेवा रखा गया। फिर 8 जून 1936 को इसका नाम बदला, ऑल इंडिया रेडियो कर दिया गया। फिर 1927 में ऑल इंडिया रेडियो को आकाशवाणी कर दिया। ठीक है, याद रखना। आगे देखो क्वेश्चन नंबर बारह, निम्नलिखित में से कौन से कौन सा दिन, निम्नलिखित में से कौन सा दिन विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस के रूप में मनाया जाता है? एक जनवरी, 19 नवंबर, 21 अगस्त या 10 अक्टूबर? बताओ। देखो 21 अगस्त, ऑप्शन सी सही है इसका। 21 अगस्त को मनाया जाता है विश्व नागरिक दिवस, 21 अगस्त को। पहली बार ये उन्नीस सौ इक्यानवे में माना गया, मनाया गया था। ठीक है, इसको मनाने का जो उद्देश्य है उन कारकों और मुद्दों के बारे में जागरूकता बढ़ाना है जो वृद्ध या जो वयस्क हैं उनको प्रभावित करते हैं। आगे देखो क्वेश्चन नंबर तेरह, 1840 ईस्वी में बम्बई प्रांत में स्थापित परमहंस मंडली का मुख्य उद्देश्य क्या था? 1840 में बनाई गई थी ये परमहंस मंडली, इसका जो बम्बई प्रांत में स्थापित करने का मुख्य उद्देश्य था क्या था? नरबलि प्रथा का विरोध, विधवा पुनर्विवाह को प्रोत्साहन करना, मूर्ति पूजा तथा जाति प्रथा का विरोध करना, लोगों में पाश्चात्य शिक्षा तथा दर्शन का प्रसार करना। बताइए। देखो परमहंस मंडली जो 1840 में मनाई गई, स्थापित की गई थी बम्बई में, इसका जो उद्देश्य था, महत्वपूर्ण उद्देश्य था मूर्ति पूजा तथा जो जाति प्रथा थी उसका विरोध करना था। तो इसका ऑप्शन सी सही जवाब हो जाएगा, ऑप्शन सी। ठीक है, पश्चिमी जो भारत के प्रथम धर्म सुधारक हुए हैं गोपाल हरि देशमुख, ये धर्म सुधारक हुए हैं पश्चिमी भारत के, जिन्हें जनता लोकहितवादी भी कहती है, याद रखना। अब ये देखो क्वेश्चन नंबर चौदह, ब्रिटिश साम्राज्यवाद के दौरान भारत का आर्थिक अपवाह का सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया था? बताइए, ब्रिटिश साम्राज्यवाद के दौरान भारत का आर्थिक अपवाह का सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया? Gandhi ji, Gopal Krishna Gokhale, Dadabhai Naoroji, W C Banerjee.
देखो, ये ब्रिटिश साम्राज्यवाद के दौरान भारत का जो आर्थिक अपवाह का सिद्धांत है, ये दादा भाई नौरोजी ने प्रस्तुत किया था। ठीक है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, दादा भाई नौरोजी। देखो, इन्होंने यह जो सिद्धांत है अपना लेख लिखा था इंडिया डेप्ट टू इंग्लैंड में, इसमें प्रस्तुत किया था। अठारह सौ बानवे से अठारह सौ पचानवे में दादा भाई नौरोजी जो हैं ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स जो है उसमें संसद में चुने गए थे, याद रखना। ठीक है, सांसद चुने गए थे उसमें ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स में अठारह सौ बानवे से पचानवे के दौरान। देखो, दादा भाई नौरोजी काफ़ी फेमस व्यक्ति हुए हैं। बम्बई एसोसिएशन उससे भी ये संबंधित थे दादा भाई नौरोजी, जिसकी स्थापना अठारह सौ बावन में की गई थी। लंदन इंडिया सोसाइटी जो थी जिसकी स्थापना अठारह सौ पैंसठ में की गई, उससे भी संबंधित हुए हैं। ईस्ट इंडिया एसोसिएशन जिसकी अठारह सौ छियासठ में स्थापना की, उससे भी संबंधित हैं दादा भाई नौरोजी। इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी poverty and un British rule in India, इनकी फेमस पुस्तक है दादा भाई नौरोजी की, याद रखना। ये देखो क्वेश्चन नंबर पंद्रह, निम्नलिखित में से कौन सिल्क पेपर षड्यंत्र से संबंधित था? लाला हरदयाल, रास बिहारी बोस, मौलवी उबैदुल्ला सिंधी, मैडम भीकाजी कामा। बताइए कौन संबंधित है इसमें से सिल्क पेपर षड्यंत्र से? बताओ। देखो इसका सही जवाब है ऑप्शन सी, मौलवी मौलवी उबैदुल्ला सिंधी। ये जो है ये संबंधित हैं सिल्क पेपर षड्यंत्र से। ठीक है, ये खुदाई सेना जो थी उससे जुड़े हुए थे। इन्होंने गुप्त पत्र महमूद हसन को पीले जो सिल्क है एक फारसी भाषा में लिखा था, जो अंग्रेजी अंग्रेजों के हाथ लग गया था उस टाइम, और यह योजना असफल हो गई थी इस वजह से। ठीक है, और इसी पूरे जो प्रकरण हुआ था इसी को सिल्क पेपर षड्यंत्र के नाम से जाना जाता है। अब ये देखो क्वेश्चन नंबर सोलह, अखिल भारतीय अनुसूचित जाति महासंघ की स्थापना किसके द्वारा की गई? अखिल भारतीय अनुसूचित जाति महासंघ की बताइए। देखो इसकी स्थापना की थी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने, तो ऑप्शन सी इसका सही जवाब है। भीमराव अंबेडकर ने अखिल भारतीय अनुसूचित जाति महासंघ की स्थापना की थी। देखो भीमराव अंबेडकर ने अपना जो पूरा जीवन है वो जातिगत अत्याचार विरोधी जो संघर्ष हुए उसको समर्पित समर्पित कर दिया था, और इन्होंने जो अपना पूरा जीवन है श्रमिकों, किसानों, इसके अलावा जो महिलाएं हैं उनके अधिकारों का समर्थन किया था। और ये स्वतंत्र भारत के पहले विधि और न्याय मंत्री हुए हैं, और जो प्रारूप समिति बनी थी उसके भी ये अध्यक्ष हुए थे। ठीक है, याद रखना। इन्होंने एंड में फिर हिंदू धर्म को छोड़ करके बौद्ध धर्म अपना लिया था।
निम्नलिखित में से कौन सा एक नगर का प्रतिवेशी आसपास का क्षेत्र कहा जाता है? अमलैंड, हिंटरलैंड, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं? बताइए क्वेश्चन नंबर सत्रह में सही जवाब क्या होगा? निम्नलिखित में से कौन सा एक नगर का प्रतिवेशी यानी आसपास का क्षेत्र कहा जाता है? बताइए। तो देखो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन ए, अमलैंड नगर प्रतिवेशी क्षेत्र कहा जाता है, अमलैंड। तो ऑप्शन ए सही जवाब हो जाएगा। देखो यह एक ऐसा क्षेत्र होता है, अमलैंड जो होता है एक ऐसा क्षेत्र होता है जो शहर के, जो शहर के जो प्रभात क्षेत्र है, शहर का जो प्रभात क्षेत्र है या शहर क्षेत्र के रूप में जाना जाता है। देखो अमलैंड क्षेत्र शहर तथा गांव की मिश्रित जो सामाजिक आर्थिक विशेषता विशेषताएं होती हैं उनसे युक्त होता है ये, और शहर शहर से निकटता के कारण ही यह उस शहर की व्यापारिक गतिविधियों का मुख्य क्षेत्र भी होता है। इतना समझ लेना इसके बारे में। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह, बुद्धिमान मानव के निकटतम पूर्वज के रूप में किसे स्वीकार किया जाता है? क्रोमैग्नोन को, ऑस्ट्रे ऑस्ट्रेलोपिथेकस को, निएंडरथल मानव को या सोनेनथ्रोपस को? देखो क्रोमैग्नोन जो है ये बुद्धिमान जो मानव है इसके निकटतम पूर्वज के रूप में स्वीकार किया जाता है। तो देखो इसका ऑप्शन ए सही जवाब हो जाएगा, क्रोमैग्नोन को, ठीक है, याद रखना। देखो मानव का वैज्ञानिक नाम क्या है? ये वैसे तो वैज्ञानिक नाम छोड़ो, एक सेकंड। देखो इसमें बुद्धिमान मानव का निकटतम पूर्वज तो ये क्रोमैग्नोन है, लेकिन मानव का वैज्ञानिक नाम भी वैसे याद ही कर लो, अधिकतर पता ही होगा, कॉमन है काफ़ी, होमोसेपियंस है, होमोसेपियंस, ठीक है। अभी देखो क्वेश्चन नंबर उन्नीस, निम्न युग्मों में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? एक साइड में पठार लिखे हुए हैं, एक साइड में देश। कोलोराडो पठार, क्या ये सही है? इसमें क्या पूछा है, कौन सा सही सुमेलित है ये पूछा है इसमें। देखो कोलोराडो जो पठार है ये संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है, इसमें दिया हुआ है दक्षिण अमेरिका, तो ये गलत है। संयुक्त राज्य अमेरिका कहाँ पड़ता है? उत्तरी अमेरिका में पड़ता है, ठीक है। और दूसरा है इसमें एशिया माइनर का पठार, देखो एशिया माइनर का पठार ये पठार है तुर्की में, और इसके अलावा ये अनातोलिया का पठार, ये दोनों ही तुर्की में दिए हुए हैं, ये दोनों ही गलत हैं, ठीक है। दोनों तुर्की में है, एशिया माइनर का पठार और अनातोलिया का पठार दोनों तुर्की में स्थित हैं। चौथा है इसमें मेसोटो का पठार, मेसेटो, देखो ये स्पेन में पड़ता है, तो इसमें ये सुमेल सही दिया हुआ है ऑप्शन डी, मेसेटो का पठार स्पेन में स्थित है। और ये दक्षिणी जो यूरोप है उसका जो आइबेरिया प्रायद्वीप है उसमें स्थित है, याद रखना, ठीक है। तो ऑप्शन डी सही है। निम्न में कौन सी झील एक भ्रंश घाटी में स्थित है? टिटिकाका, बेकाल, चाड या विक्टोरिया? बताइए।
देखो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, विक्टोरिया जो झील है ये भ्रंश घाटी में स्थित है और तीन देशों में स्थित है, जैसे युगांडा, केन्या और तंजानिया। इन तीनों देशों की संयुक्त सेनाओं पर स्थित है ये। और जो ब्लू नील है यहीं से निकलती है, ब्लू नील निकलती है वाइट, बताओ। देखो इसमें वाइट नील होगी, वाइट नील वाइट नील जाती है विक्टोरिया झील से तो, ठीक है। जो ब्लू नील है वो तो इथियोपिया की तरफ से आती है, ताना झील की साइड से, ठीक है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा विक्टोरिया झील। और ये अफ्रीका की सबसे बड़ी झील है, याद रखना, अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील है विक्टोरिया झील, पूछी जाती है, ठीक है। मीठे पानी की ओर है, इतना भी याद रख लेना। सुपीरियर झील के बाद ये विश्व की दूसरी बड़ी झील है मीठे पानी की। देखो दुनिया की सबसे बड़ी झील तो कैस्पियन सागर है, लेकिन वह खारे पानी की है। मीठे पानी की बात करें तो सबसे बड़ी है सुपीरियर झील, उसके बाद ये दूसरी है मीठे पानी की दुनिया की सबसे बड़ी झील विक्टोरिया झील। क्वेश्चन नंबर 21, समुद्र तल के निकट नदियों के अपरदन के परिणाम स्वरूप निर्माण होता है। समुद्र तल के निकट नदियों के अपरदन के परिणाम स्वरूप निर्माण होता है समप्राय मैदान का, लोयस मैदान का, कास्ट मैदान का या हिमानी मैदान का, बताइए। तो देखो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, समप्राय मैदान का निर्माण होता है समतल के निकट नदियों के अपरदन के परिणाम स्वरूप। क्वेश्चन नंबर 22, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? हाइड्रोपोनिक्स जल में पौधों को उगाना है। क्या हाइड्रो माने जल होता है? आपने सुना होगा हाइड्रोफोबिया, हाइड्रोफोबिया यानी जल से डर लगना। जल से डर लगना क्या है? हाइड्रोफोबिया। तो हाइड्रो माने जल है, तो हाइड्रोपोनिक्स जल में पौधे को उगाना ही होता है। तो देखो पहला तो इसमें सही सुमेलित है। दूसरा इसमें पिसीकल्चर, मत्स्य पालन के लिए फेमस है पिसीकल्चर, ठीक है, ये भी ठीक है। विटिकल्चर अंगूर की खेती, ये भी ठीक है। देखो एपीकल्चर रेशम कीट पाचन, रे, रेशम कीट पालन, तो देखो रेशम के लिए तो आपने पढ़ा होगा, इसके लिए तो सेरीकल्चर फेमस है, ठीक है। सेरीकल्चर किसके लिए? रेशम कीट के लिए। लेकिन ये जो एपीकल्चर है ये कृषि संबंधित गतिविधियों का एक प्रकार है और इसमें जो मधुपल मधुमक्खी जो पालन है वो होता है, इस वजह से ये गलत दिया हुआ है, इसमें ये सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं अब क्वेश्चन नंबर 23, विश्व के प्रमुख खान क्षेत्र दिए गए हैं, ठीक है, और इनमें आपको देखना है कि लोह अयस्क क्षेत्र है, उपरोक्त में से कौन लोह अयस्क है। ये खान है आपके सामने, लेब्राडोर गर्त, देखो लेब्राडोर गर्त और इसमें सुपीरियर झील जो है ये दी हुई हैं। ये ये जो क्षेत्र हैं प्रमुख लोहे अयस्क के ही क्षेत्र हैं दोनों, ठीक है। पहले ए एक और दो तो ये तो निश्चित हैं इसमें लोह अयस्क से, लेकिन ये कारागांडा बेसिन और पेना इन रेंज ये तो कोयला क्षेत्र से संबंधित हैं, तो ये दो दो और चार तो इसमें गलत है, एक और दो इसका सही जवाब हो जाएगा। ऑप्शन में देख लो कौन से में दिया हुआ है, क्या पूछा है इसमें, लोह अयस्क खनन क्षेत्र है, क्या ये सही है इसमें ऑप्शन एक और दो? देखो इसमें टाइपिंग मिस्टेक है, ऊपर नीचे हो गया है ये दो और तीन, ठीक है। तो याद रखना एक और तीन इसका सही जवाब होगा, यानी लेब्राडोर गर्त और सुपीरियर झील ये इसका सही जवाब होगा, तो ऑप्शन सी इसका सही जवाब हो जाएगा एक और तीन। देखो लेब्राडोर ये कनाडा का जो लोरेंशियन लोरेंस लोरेंशियन जो पठार है ना, उसका जो क्षेत्र फैला हुआ है उस साइड में है ये लोअस्क क्षेत्र, और यहाँ पर उच्च कोटि का लोहा लोहा जो है एंथ्रेसाइट वगैरह उसका उत्पादन होता है, याद रखना। देखो सुपीरियर झील ये अमेरिका में पड़ती है, बताया था मैंने अभी, अमेरिका कनाडा के क्षेत्र में पड़ती है, दोनों की सीमाओं पर स्थित है, और ये उच्च ग्रेड का यहाँ पर भी लोहा उत्पादन होता है, तो इस वजह से इसका सही जवाब हो जाएगा एक और तीन। क्वेश्चन नंबर चौबीस, निम्नलिखित में से कौन से प्रस्ताव को राज्यसभा के साथ साथ लोकसभा में भी प्रस्तुत किया जा सकता है? निंदा प्रस्ताव, ध्यानाकर्षण प्रस्ताव, स्थगन प्रस्ताव या इनमें से कोई नहीं। तो देखो इसका सही जवाब बताइए, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, ध्यानाकर्षण प्रस्ताव। इसको राज्यसभा के साथ साथ लोकसभा में भी प्रस्तुत किया जा सकता है, और यह संसद में किसी सदस्य द्वारा तत्काल सार्वजनिक महत्व के मामले पर एक मंत्री का ध्यान आकर्षित करने तथा उस मामले पर एक आधिकारिक जवाब देने हेतु प्रस्तुत किया जाता है, याद रखना। देखो निंदा प्रस्ताव, स्थगन प्रस्ताव और ये जो स्थगन प्रस्ताव है ये लोकसभा में पेश किए जाते हैं, निंदा प्रस्ताव और स्थगन प्रस्ताव, ठीक है, कहाँ पर पेश किए जाते हैं? लोकसभा में, ठीक है। और ये जो ध्यानाकर्षण प्रस्ताव है इसको राज्यसभा में भी पेश किया जा सकता है और लोकसभा में भी। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, किस एक्ट के द्वारा पहली बार कंपनी के प्रशासनिक और राजनीतिक कार्यों को मान्यता मिली? बताइए। देखो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट। इसके द्वारा कंपनी के राजनीतिक और प्रशासनिक कार्य जो हैं इन दोनों को मान्यता मिली थी। देखो इस एक्ट के माध्यम से भारत में कंपनी शासन हेतु पहली बार लिखित जो संविधान है वो प्रस्तुत किया गया, और इसी के तहत कलकत्ता में एक सुप्रीम कोर्ट की भी स्थापना की गई थी सत्रह सौ चौहत्तर में, जिसके अधिकार में जो बंगाल है, बिहार है और उड़ीसा है, इस क्षेत्रों को शामिल किया गया था। और इस न्यायालय के जो प्रथम मुख्य न्यायाधीश बने थे एलिजा इम्पे बने थे, पूछा जा सकता है एलिजा इम्पे।
वॉरेन हेस्टिंग्स के टाइम में। देखो क्वेश्चन नंबर 26, निम्नलिखित में से कौन सा एक उपबंध साधारण बहुमत से संशोधित किया जा सकता है? राष्ट्रपति का निर्वाचन, संघ सूची, संघ की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार या नागरिकता से संबंधित प्रावधान। बताइए किस उपबंध को साधारण बहुमत से संशोधित किया जा सकता है? नागरिकता से संबंधित जो संबंधित प्रावधान दिया हुआ है इसको साधारण बहुमत से संशोधित किया जा सकता है, याद रखना। ऑप्शन डी सही जवाब हो जाएगा। देखो भारत में संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंतर्गत संविधान संशोधन का उपबंध है और साधारण बहुमत से संविधान संशोधन का आशय ऐसे, उससे होता है कि सदन में जो उपस्थित और जो मतदान करने वाले यानी आधे से अधिक सदस्य होते हैं उनका बहुमत होना चाहिए। यानी दोबारा समझो, संसद में जो सदस्य उपस्थित होते हैं उनका आधा प्लस एक कर दो तो वो साधारण बहुमत हो जाता है। ठीक है, संशोधन को अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अर्थों में संविधान संशोधन नहीं माना जाता है। ठीक है, याद रखना। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, भारत में जिला न्यायाधीश की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? संबंधित राज्य के राज्यपाल द्वारा, संबंधित राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा, संबंधित राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश द्वारा या भारत के राष्ट्रपति द्वारा? बताइए। देखो भारत में जिला न्यायाधीशों की जो नियुक्ति है राज्य के राज्यपाल के द्वारा ही की जाती है। ठीक है, तो ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा। संविधान का अनुच्छेद है दो सौ तैंतीस जिसमें जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति से संबंधित प्रावधान दिए हुए हैं। देखो इसके बारे में बात करूं मैं और आपसे कि राज्यपाल द्वारा जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति में उच्च न्यायालय से परामर्श भी किया जाता है। कोई व्यक्ति जो राज्य की न्यायिक सेवा में पहले से ही है या जो व्यक्ति <clears throat> जब वह कम से कम सात वर्षों तक अधिवक्ता यानी वकील या फिर प्लीडर रहा हो, उसकी नियुक्ति के लिए उच्च न्यायालय ने सिफारिश की हो, ये भी संबंधित हैं, इसी से संबंधित यानी जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति से संबंधित। ठीक है, समझ लेना सभी को। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, जुलाई 2023 में जी ट्वेंटी आपदा जोखिम न्यूनीकरण कार्य समूह की तीसरी एवं अंतिम बैठक का आयोजन निम्न में से कहाँ किया गया? जी ट्वेंटी आपदा जोखिम न्यूनीकरण कार्य समूह की तीसरी और अंतिम बैठक का आयोजन, देखो इसका आयोजन हुआ था चेन्नई में। ठीक है, चेन्नई में हुआ, बिल्कुल सही जवाब। और देखो आपदा जोखिम न्यूनीकरण की पहली बैठक भी पूछी जा सकती है, तो इसकी मार्च में 2023 में हुई थी गांधीनगर गुजरात में, और लास्ट बैठक हुई चेन्नई में। ठीक है, सेंडाई फ्रेमवर्क जो है आपदा जोखिम को कम करने वाला एक अंतर्राष्ट्रीय समझौता है, सेंदाई फ्रेमवर्क पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर उनतीस, आज का सेकंड लास्ट है। बजट 2024-25 के अनुसार निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में गहन प्रौद्योगिकियों को मजबूत बनाने और आत्मनिर्भरता में तेजी लाने के लिए नई योजना शुरू करने का फैसला केंद्र सरकार ने किया है?
सेवा क्षेत्र, रक्षा क्षेत्र, कृषि क्षेत्र या शिक्षा क्षेत्र, बताइए। किस क्षेत्र में गहन प्रौद्योगिकी को मजबूत बनाने और आत्मनिर्भरता में तेजी लाने के लिए नई योजना शुरू करने का फैसला केंद्र सरकार ने किया है? तो देखो इसका सही जवाब हो जाएगा रक्षा क्षेत्र में गहन प्रौद्योगिकियों को मजबूत बनाने और आत्मनिर्भरता में तेजी लाने के लिए वित्त वर्ष जो है चौबीस पच्चीस में नई योजना शुरू करने का फैसला केंद्र सरकार ने किया है। ठीक है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी रक्षा क्षेत्र। लास्ट क्वेश्चन है, वैदिक काल में किस जानवर को अगन्या माना गया है? अगन्या शब्द किस जानवर के लिए कहा गया है? अगन्या का मतलब होता है न मारे जाने योग्य, न मारे जाने योग्य जो जानवर हो उसका नाम बताओ क्या है वैदिक काल में। तो देखो गाय के लिए प्रयोग हुआ है ये वर्ड जो है गाय, ऑप्शन सी सही जवाब हो जाएगा। नहीं समझ सकते हो, गाय की हत्या अथवा उसे घायल करने वाले जो व्यक्ति हैं उसको मृत्युदंड था उस टाइम, या देश निकालने की व्यवस्था वेदों में दी गई है उस टाइम में। ठीक है, तो दोस्तों इस तरह से ये प्रैक्टिस सेट नंबर अड़तालीस आज का कंप्लीट होता है। कल मिलेंगे फिर अगले प्रैक्टिस सेट के साथ। पढ़ते रहो तब तक, हंसते खेलते कूदते मुस्कुराते रहो। पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लो, उस पर मिल जाएगी। ठीक है, जल्दी ही आने वाली है जो नोट्स की क्लास है सेकंड, वो भी आ जाएगी एक दो दिन में। ठीक है, उसे भी देखना, और पहली नहीं देखी है तो उसको भी देख लो, प्ले लिस्ट में है वो। ठीक है, बाय।